हेलो फ्रेंड्स, तो देखिए मैंने पहली लास्ट जो वीडियो बनाई है इस प्रपोजिशन के ऊपर ही, उस पर मैंने प्रपोजिशन ऑफ प्लेस, देखिए मैं आपको दिखा रहा हूँ, है ना, preposition of place and direction, जो दो प्रपोजिशन होती हैं उस उस पर मैंने आपसे तफसील में बात की है उस पर। अब देखिए ये सेकंड है, बी पार्ट मान लीजिए आप, तो इस पर preposition of time and date की बात की है, ठीक है ना। टाइम एंड डेट से आ, मेरी मुराद है कि जो वो प्रपोजिशन जो टाइम के लिए यूज़ की जाती हैं, है ना, जैसे फॉर एग्जांपल डेट के लिए यूज़ की जाती हैं, तो कुछ मिसालें दी दी गई हैं, जैसे आप यू कैन टेक इट, जैसे एट है, ऑन है, इन है, टिल है, अनटिल है, है ना, ड्यूरिंग है, फ्रॉम है, फॉर है, सिंस है, बिफोर है, मतलब ये सारी हैं सारी, है ना। तो देखिए एट कहाँ यूज़ होता है, है ना, ये जो ये दिया गया, देखिए मैं इसे मैं एक मिनट में हाईलाइट करता हूँ आपके लिए। ये देखिए आप, ये जो ये वाला पोर्शन है, है ना, आप इस पर पॉइंट आउट कीजिए। देखिए <clears throat> एट कहाँ यूज़ होता है, जैसे है ना, देखिए मिसाल देखिए, man made the time at six A M, at seven P M, मतलब ये स्पेसिफिक टाइम की बात की जा रही है कि कौन से वक्त, कि मैं जैसे मान लीजिए कोई काम होने वाला है at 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 A M I I will go to office, ठीक है ना, सुबह आठ बजे मैं ऑफिस जाऊँगा, तो वहाँ एट यूज़ होगा, ठीक है। पॉइंट ऑफ एट नून, दोपहर में, at noon we will we will have a dinner, ठीक है ना, तो इस टाइप की बात है। Sorry, we will have a lunch at midnight, we will have a dinner, ठीक है। पॉइंट ऑफ टाइम मतलब किसी एक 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 पॉइंट टाइम के पॉइंट पर, जैसे at five in the morning, at the start, मतलब ये मिसालें दी गई हैं, आप देख सकते हैं आप, ठीक है। और दी गई है जैसे एट दुर्गा पूजा, मतलब कोई फेस्टिवल होते हैं तो उसके लिए भी हम एट ही यूज़ करते हैं, एट प्लेस के लिए यूज़ करते हैं, जैसे कि I am at my home, ठीक है ना, at the platform, at school, कि मैं अभी कहाँ हूँ कि मैं एट स्कूल, तो मतलब इस टाइप ये आपको बड़े ध्यान से पढ़ने वाली चीज़ है। और इसका जब भी आप यूज़ करेंगे इन केस ऑफ इंग्लिश, तो आप इस चीज़ को याद रखेंगे, क्योंकि बोलते समय लिखते समय ये बहुत बड़ी, मतलब हालांकि छोटी बात है लेकिन बहुत it's very very important I think, है ना। तो you need to be careful regarding regarding the use of these preposition, ठीक है। तो at fifteen, at the age of adolescence, at last, at once, at, तो ये सारी बातें दी गई हैं, ठीक है। अब मैं बात करता हूँ आपसे ऑन की। ऑन कहाँ का यूज़ होता है, पर्टिकुलर डे के लिए, जैसे ऑन मंडे, ठीक है, on tenth tenth of December, ये मसाला दी गई है, मैं बता ही रहा हूँ आपको एग्जैक्ट टाइम, जैसे the train is on time, हालांकि ट्रेन इज़ इन टाइम भी कहा जाता है, लेकिन ये भी दिया गया है कि train is on time. Period of time में जैसे on the morning of Monday, कोई नेचुरल टाइम हो, जैसे कि in the morning, in the evening, तो ये वाली बात है, ठीक है। अब बात करते हैं हम इन के लिए। इन है जैसे कि नेचुरल टाइम बता रहा है, जैसे कि मॉर्निंग में हो सकता है, है ना, इवनिंग में भी हो सकता है, मंथ जनवरी या फरवरी दिसंबर में, द ट्रेन इज टाइम. तो ये वाली कोई बात नहीं है, अगर आप इसमें कंफ्यूज हो रहे हैं इन में और ऑन में, तो आप दोनों ही ले सकते हैं, ठीक है ना, कहाँ ऑन यूज़ करना है कहाँ इन यूज़ करना है। ग्रामर ये कहता है कि ये दोनों ही सही हैं। ये वक्त सिर्फ आदमी के मूड पर डिपेंड करता है, वो क्या कहना चाह रहा है, at what time what he wants to say, ठीक है। तो देखिए एट मैंने आपको बताया था, at the start of week, on, on, एक मिनट रुक जाइए मैं बताता हूँ आपको, on tenth of December, on Monday, ठीक है, ऑन मंडे इधर भी यूज हो रहा है, और at five in the evening, तो ये तो सब टाइम की वाली, उसमें थोड़ा डिफरेंस है। अब देखिए इसको, अब देखिए सीजन में, सीजन में भी मान लीजिए, चाहे सर्दी हो, गर्मी हो, जाड़े हो, स्प्रिंग का सीजन हो, ऑटम हो, तो उसमें इन यूज़ होता है हमेशा। बाई, बाई मैंने पहले भी आपसे मैं उसका जिक्र कर चुका हूँ लास्ट वीडियो में, अगर आपने नहीं देखा है तो उस वीडियो को देखिए। और इस वीडियो में देखिए मैं ये बता रहा हूँ आपको बात कि बाई उसमें मैंने आपसे बताया था, देखिए मैं इसे हाईलाइट कर रहा हूँ, देखिए ये वाला जो दिया गया ये वाली बाई है, ठीक है ना, थोड़ा सा इसमें मेरे लिए मुश्किल होता है, लेकिन मैं, मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मैं आपको बेहतर से बता पाऊँ। उस वीडियो में मैंने बताया था आपको कि बाई हमेशा नियर, नियर जैसे बिसाइड यूज़ होता है ना इंग्लिश में, जैसे he sat beside to me, वो मेरे नज़दीक बैठ गया, तो ही, ही बाई भी, बाई भी उसी तरीके से यूज होता है, लेकिन by before some time use, use होता है। Before in the sense by का मेरा मतलब ये है कि जिस तरीके से आप एट को यूज़ कर रहे हैं, एक तो क्या है ना कि मैं थोड़ा वो नहीं बता पाता आपको, चलिए मैं ट्राई कर रहा हूँ। देखिए ये एट जहाँ जिस तरीके से यूज़ किया गया, एट, एट जिस तरीके से यहाँ यूज़ हो रहा है उसी तरीके से बाई यूज़ हो रहा है यहाँ। आप फ़र्क देखिए इस दोनों में, जैसे कि I can reach there by six P M, है ना, मैं छः बजे शाम को वहाँ पहुँच जाऊँगा। और मैं, और मैं दूसरे मैंने मिसाल ये दी हुई है कि मैं I, I, I will be in office at eight A M. तो ये दोनों ही ग्रामर ये कहती, ये कहती है कि दोनों ही नियम सही हैं, थोड़ा सा आप उसका ध्यान रखिए। The bus had left by the time she reach the bus stand, ठीक है। अब देखिए फ्रॉम, फ्रॉम का मतलब होता है एक टाइम पीरियड होता है, जैसे कि सुबह आठ ए एम से लेके अगर मैं रात के आठ ए एम तक इन्होंने मिसाल दी हुई है, मैं ऑफिस में रहता हूँ। He has to work from eight A M to eight P M, मतलब एट ए एम मतलब मॉर्निंग में, एट पी एम मतलब शाम को, पोस्ट मेरिडियम, एंट मेरिडियम, ठीक है। तो that's different matter, that's a part of I think as वो अलग बात है। लेकिन आप इसको ये देखिए कि फ्रॉम एक लिमिटेशन बताता है हमें, है ना, लिमिटेशन बताता है। जैसे मैं आपको एक और मिसाल दूँ, जैसे आ, दिल्ली टू जम्मू कश्मीर, है ना, तो फ्रॉम दिल्ली टू जम्मू इसलिए यूज होता है। अब देखिए टू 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 एक्चुअली कई तरीके से यूज होता है, लेकिन अब एक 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 तरीका देखिए आप, टाइम लिमिट होती है, जैसे she had been here from Monday to Saturday, ठीक है ना, इस तरीके से भी यूज होता है। Till I am going I am going to my home, इस तरीके से भी यूज़ होता है। तो ये प्रपोजिशन एक्चुअली टू कई तरीके से यूज़ होता है, वो मैं आपको एक अलग वीडियो में बताऊंगा, लेकिन आप थोड़ा सा मैं से मैं से बहुत ज़्यादा डिटेल वीडियो नहीं बना रहा हूँ, मैं थोड़ा बिगनर वालों के लिए बना रहा हूँ, जो लोग इस प्रपोजिशन को भी थोड़ा थोड़ा सीखने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। तो आप थोड़ा सा सीख सकते हैं आप। अच्छा, उसके बाद देखिए आप टिल, है ना, देखिए मैं टिल का और अनटिल का बात करने से पहले मैं आपको एक मिसाल दूंगा छोटी सी, कि देखिए आप किस तरीके से समझेंगे टिल और अनटिल में फ़र्क है ना। आप टिल और अनटिल में फ़र्क ऐसे समझेंगे कि देखिए एक जो टिल है, ये जो टिल है ये रीज, रीज़न ओरिएंटेड है, और ये जो अनटिल है ये टाइम ओरिएंटेड है। मतलब इसमें the not before, it should not be followed by any negative word in the sentence clause, ठीक है। He sat in the courtyard until it got, ठीक है, ठीक है, ये बात भी सही है इन्होंने जो कहा है ग्रामर में, ये वाले मैं जो बता रहा हूँ आपको मैं अगले वीडियो में बताऊंगा आपको, क्योंकि बहुत डिटेल बात है। आप ये समझ सकते हैं कि अनटिल जो है ये नेगेटिव सेंस में यूज़ किया जाता है। जैसे मैं आपको मिसाल दूं कि आप यहाँ से जब तक नहीं जाएंगे अनटिल आप आप अपना होमवर्क कंप्लीट नहीं कर लेते, है ना, तो यहाँ अनटिल यूज़ होगा। लेकिन अगर मैं आपसे दूसरा इसके इसके पैरेलल बात करूँ मैं आपसे कि टिल कहाँ यूज़ होगा, तो टिल इस तरीके से यूज़ होगा कि मेरे आने से पहले आप इस काम को कर लीजिए, तो यहाँ टिल यूज़ होगा। You complete your work till I came here, या फिर जो भी आपका इंग्लिश में, ठीक है। तो ड्यूरिंग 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 जो यूज़ होता है ना, in the course of, he asked to rest during his work, during holidays और ड्यूरिंग, देखिए इन्होंने जो दिया है इनका भी प्रयोग सही है, लेकिन मैं आपको बताऊंगा, आपको एक थोड़ा सा मैं शॉर्ट करने की कोशिश करूंगा आपको, ठीक है। एक वर्ड होता है ड्यूरिंग, ठीक है, एक वर्ड होता है ड्यूरिंग, एक होता है आपका वाइल, ठीक है, W H I L E, while होता है एक। तो देखो ड्यूरिंग यूज़ होता है एक्चुअली, एक तो मैं मिसाल आपको मैं ये दूं कि जो ड्यूरिंग है ये प्रपोजिशन है, जबकि वाइल है डब्ल्यू एच I L ये कंजक्शन है। कंजक्शन का यूज़ अलग है, प्रपोजिशन का यूज़ अलग है, ठीक है। कंजक्शन जो होते हैं दो सेंटेंस को जोड़ते हैं, ज्वाइन करते हैं, जबकि प्रपोजिशन एक नाउन का दूसरे नाउन से रिलेशन बताती है। It shows the relation between two noun and a pronoun, may be it may be a noun, है ना। ये भी कस, कोई पाबंदी नहीं है कि दो नाउन ही हो, it may be an adverb, it may be a verb, it may be might be anything, but just it shows the relation between two, ठीक है। तो वो एक बात है। अब देखिए मैं ड्यूरिंग की बात करता हूँ आपसे, तो ड्यूरिंग एक कोर्स की बात होती है। He use to take rest during his work, ठीक है ना। जैसे कि जब वो काम करता है तो उस, उसके दौरान उसे कुछ आ, आ, थोड़ा सा रेस्ट चाहिए होता है उसे, ठीक है। ड्यूरिंग में मैं ये बात कह सकता हूँ कि हिंदी में से बोलते हैं, ड्यूरिंग को बोलते हैं दौरान, ठीक है। जैसे उसके दौरान मैं क्या करता हूँ, तो इस तरीके से आप ये समझ सकते हैं। आप इसका हिंदी में मतलब समझ लीजिए, इंग्लिश में आप खुद ब खुद समझ जाएंगे, या फिर इंग्लिश में आप उसका तरीका समझ लीजिए कि किस तरीके से यूज़ हो रहा है, आप हिंदी में खुद ब खुद समझ जाएंगे, ठीक है। Alternative is possible. For और सिंस में क्या फ़र्क है? फॉर यूज़ होता है किसी वक्त के लिए, जैसे कि I work for two hour, है ना, I sleep for seven hour, इस तरीके। सिंस में यूज़ होता है point of time when the time is exact, जब टाइम एग्जैक्ट होता है, जैसे कि P M, C M, seven A M, उस तरीके से यूज होता है। तो सिंस और फॉर दोनों ही एक जैसी हैं। अगर कहीं भी आप ग्रामर की किताब उठा के देखेंगे तो दोनों में सेम ही है, लेकिन फ़र्क इतना है बस कि सिंस एग्जैक्ट टाइम के लिए यूज़ होता है, जबकि फॉर कोई इनफाइनाइट टाइम के लिए यूज़ नहीं होता है, कोई एग्जैक्ट टाइम नहीं होता है। जैसे कि मैं आठ घंटे काम करता हूँ, I work for eight hour, लेकिन ये नहीं पता है कि वो एट आवर कौन से हैं, या रात के हैं या दिन के हैं, तो यहाँ फॉर यूज़ होगा। अगर मैं आपसे ये बात करूँ कि आप सुबह के आ, आ, मैं काम करता हूँ, आई वर्क एट सॉरी, अब मैं इसी को दूसरे पैरेलल आपसे बात करूँगा तो patient has been suffering since Monday, since last Monday, है ना। तो पता है हमें कि वो लास्ट मंडे, मतलब जो मंडे गुजर के गया है उसी मंडे की जिक्र हो रहा है यहाँ, तो ये एग्जैक्ट हो गया, ठीक है। तो thank you for watching this video. मैंने कोशिश मेरी ये रही है हमेशा, है ना, कि मैं आपको थोड़ा डिटेल में बताऊं और थोड़ा आपको सही ढंग से बताऊं, लेकिन स्टिल अगर आपको कोई कन्फ्यूजन है तो you comment it and let me know, I will try to answer your, your question. और अगर आपको कोई और वीडियो चाहिए तो then you can comment below. And thank you for thank you and have a nice day. Thank you guys.